कानपूर से विधायग अभीजीत सिंग सांगा के वीडियो शुचर मीडिया पर खुब वारल हो रही है जिसमें विधायग जी दरोगा पर 50,000 रिश्वत लेने का आरोप लगा रहे हैं हम आगको बता दी कि यह विधायग सपाफोंग्रिस या बीएसपी के नहीं सक्ताधारी पार्टी बीजेपी के बिठूर विधानसबा से विधायग अभीजीत सिंग सांगा जिनोंने अपनी पार्टी के खिलाफ मोचा खोलते हुए घाटमकूर एस्टीपी और थानेदार को जम कर खरीखोटी स्नाई है विधायग जी का कहना है दो भाईयू के जगड़े में लूट का मुकदमा लिखने के बाद संजीव दरोगा 50,000 रिश्वत लेकर एफायार लगा दी विधायग जी यहां नहीं रुके उन्होंने यहां भी कहा किस सरकार हमारी है इसका मतलब यह जा नहीं कि आपको लूट का लाइसेंस मिल गया योगी जी इमानदारी की बात कर रहे हैं और पुलिस यहां पर लूट मचा रही है विधायग जी ने यहां तक कहा कि अगर तुम्हारे बस में नहीं है खाना चलाना तो खाने को छोड़ो नर्क बना दिया है पूरे शिक